Hello students, hi everyone. चलिए बच्चों, हमारे फिजिक्स का अगले सेगमेंट की बातचीत करते हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Modern Physics। आज हम Modern Physics के सारे कॉन्सेप्ट के बारे में बातचीत करेंगे, क्या-क्या हमारे Modern Physics में कवर होता है, एक-एक टॉपिक को फिर हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। देखो बच्चों, जैसे मैं अगर एंटायर फिजिक्स की बातचीत करूं तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था entire physics is divided into total 6 segment. Total 6 हिस्से हैं फिजिक्स के जिनको हम पढ़ रहे होते हैं। ट्वेल्थ में अगर मैं बातचीत करूं तो पूरा ट्वेल्थ हमारा 3 हिस्सों में डिवाइडेड है। एक तो था बच्चों हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, जो हमारा एनसीईआरटी का पार्ट 1 है, जिसमें 8 चैप्टर्स हमारे आते हैं। सेकंड पार्ट होता है बेटा ऑप्टिक्स, जिसमें हम रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स के बारे में बातचीत करते हैं। एंड थर्ड पार्ट होता है हमारा Modern Physics। Modern Physics जो हमारे 3 चैप्टर कवर करता है और इसमें से बेटा हमारे NEET एग्जाम में 6 टू 7 मिनिमम क्वेश्चंस आ रहे होते हैं। तो एक अच्छी खासी इंपॉर्टेंस है Modern Physics की हमारे NEET एग्जाम के रेस्पेक्ट में। अब देखिए, इन 6-7 क्वेश्चंस के अगर बातचीत करूं, Modern Physics के जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो एक तरीके से बोनस क्वेश्चन है। अगर आपने Modern Physics के एक-एक कॉन्सेप्ट को समझ लिया, एक-एक फॉर्मूला को समझ लिया, डायरेक्ट क्वेश्चंस आपका Modern Physics पे आता है। जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में 2-3 चैप्टर का घुमा फिरा के भी क्वेश्चन बन जाता है, Modern Physics में ज़्यादा नहीं घुमाते क्वेश्चन को, स्ट्रेट क्वेश्चन आता है। ओनली कैलकुलेशन समटाइम्स ऐसी होती है कि जो थोड़ी बहुत लेंदी हो, जिसमें आपको मल्टीप्लाई डिवाइड करने में थोड़ा सा टाइम लग जाए, लेकिन जो फिजिक्स का कॉन्सेप्ट है वो बहुत ईजी आता है। इस तरीके से Modern Physics अपनी एक अच्छी खासी इंपॉर्टेंस रखता है। एक बार अगर समझ लिया जाए तो पूरा Modern Physics हमें याद भी रहता है लंबे टाइम तक। तो बातचीत करते हैं बेटा Modern Physics की। इसको स्टार्ट करने से पहले मैं एक बार आपको ये बता देता हूँ कौन-कौन से चैप्टर हम इसमें कवर करते हैं, क्या-क्या चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं और कौन से कॉन्सेप्ट से रिलेटेड हम पढ़ने वाले हैं। जैसे अगर मैं Modern Physics में बातचीत करूं तो केमिस्ट्री में हमने पढ़ा था बेटा 11th में एटॉमिक स्ट्रक्चर। एटॉमिक स्ट्रक्चर में हम पढ़ते हैं every body is made of atoms, चाहे वो कोई भी बॉडी हो, हर बॉडी एटम से ही मिलके बनी है। और एटम को थोड़ा सा और तोड़ा जाए तो पता लगता है एटम बनता है प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन से। दैट मैं बोल दूंगा सबसे पहले अगर कुछ, कुछ बना होगा तो एटम से पहले प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन बने होंगे, तभी एटम बना। एटम से मॉलिक्यूल बने, मॉलिक्यूल से बॉडीज बनती चले गई। बात आ रही है समझ में? फिर और इसको फर्दर स्टडी किया गया, एक जर्मनी में टनल एक्सपेरिमेंट परफॉर्म हुआ 2007 में। फिर पता लगा प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन क्वार्क्स नाम के पार्टिकल से बने हैं, ठीक है, जो हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी पढ़ते हैं कि क्वार्क्स नाम के अपने पार्टिकल्स होते हैं जो होते हैं प्लस माइनस two by three electron और plus minus one by three electron. इनके कॉम्बिनेशन से प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बनते हैं। जब पता लगा तो फिर बोला गया है कि भाई सबसे पहले क्वार्ट्स बना होगा। तो Modern Physics में हम इन सारी पहेलियों को सुलझा रहे होते हैं। हम बातचीत करते हैं एटम के बारे में, हम बातचीत करते हैं बेटा न्यूक्लियाई के बारे में, हम बातचीत करते हैं न्यूक्लियाई के पार्टिकल्स के बारे में, प्रोटॉन के बारे में, इलेक्ट्रॉन के बारे में, न्यूट्रॉन के बारे में, हम बातचीत करते हैं इनके डिवीजन के बारे में। तो एक तो Modern Physics जो है वो पूरा मटेरियल थ्योरी को रीड कराएगा, पूरा मटेरियल के बारे में पढ़ेंगे, जो हम प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन से स्टार्ट करेंगे, एटम को समझेंगे, न्यूक्लियाई को समझेंगे, then different different type के मटेरियल की हम बातचीत करेंगे। क्लियर? पहला सेगमेंट तो हमारा ये कवर करता है। सेकंड सेगमेंट की अगर बातचीत की जाए तो देखिए, अगर मैं ऑप्टिक्स में बातचीत करूं, optics that is a study of light. Optics में हम क्या पढ़ते हैं बेटा? लाइट के बारे में पढ़ते हैं। और जब लाइट को समझा जाए तो लाइट पे सबसे पहले न्यूटन ने अपनी थ्योरी दी थी। न्यूटन ने लाइट को रे मॉडल बोला था। लाइट रे फॉर्म में स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। बाद में फिर हाइजेंस आए, हाइजेंस ने डिफाइन किया नहीं लाइट तो वेव मॉडल है। That means इन्होंने लाइट को वेव मॉडल में एक्सप्लेन किया, जिस बात को मैक्सवेल ने प्रूव भी कर दिया कि light is an example of electromagnetic wave, that means light wave form है। आफ्टर then Einstein आए, आइंस्टाइन ने एक और मॉडल इसमें ऐड कर दिया। आइंस्टाइन ने बोला कि लाइट का अपना ड्यूल नेचर होता है, लाइट का अपना ड्यूल नेचर होता है, एक तो वेव नेचर होता है, सेकंड बच्चों उसका क्वांटम नेचर होता है, that means particle nature होता है। इन्होंने कुछ इफेक्ट को लाइट के क्वांटम नेचर से एक्सप्लेन किया। तो Modern Physics में हम लाइट के क्वांटम नेचर के बारे में भी बातचीत करेंगे। वेव नेचर तो हमारा पूरा कहाँ पर आ जाएगा? ऑप्टिक्स में। ये तो ऑप्टिक्स में कवर होता है, और ये जो Quantum Nature है इसको हम कवर करते हैं Modern Physics में। तो Modern Physics light के Quantum Nature, लाइट के पार्टिकल नेचर की बातचीत करेगा, पार्टिकल के वेव नेचर के बारे में बातचीत करेगा, एटम न्यूक्लियाई इन सारे इफेक्ट के बारे में बातचीत करेगा। ये एंटायर डिवीजन जो है ये आपके छः से सात क्वेश्चंस NEET में कवर करा रहा होगा। एक एक छोटे से छोटे कॉन्सेप्ट को हम डिटेल में समझेंगे। Modern Physics बेटा हाफ पोर्शन इसका थ्योरेटिकल है और हाफ पोर्शन इसका कॉन्सेप्चुअल है। कुछ तो थ्योरीज हैं, थ्योरीज जो हमें समझनी है उन थ्योरीज से हम कॉन्सेप्ट को आसानी से एक्सप्लेन कर पाते हैं। बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव अप्रोच इसमें फॉलो नहीं होती है, जैसे हम मैकेनिक्स में कैलकुलेशन ही कर रहे होते हैं, ठीक है, ऐसी कैलकुलेटिव अप्रोच नहीं है। बस आपको कॉन्सेप्ट समझने के लिए जो भी स्टैंडर्ड थ्योरी है उनको अच्छे से सुनना है, समझना है, आप कॉन्सेप्ट को उनसे एक्सप्लेन कर पाओगे, पूरा Modern Physics प्यार प्यार से हमारा कवर हो जाएगा, राइट। तो देखिए एक बार मैं बता देता हूँ Modern Physics में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं बेटा। सबसे पहले तो हम पढ़ेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट।
फर्स्ट जो इसका सेगमेंट आता है that is a photo electric effect, जो कि डिफाइन होता है with the help of photon. That means हम फोटोन के बारे में समझेंगे और फोटोन से हम एक्सप्लेन करेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को। सेकंड बच्चों हम यहाँ पर कवर करेंगे मैटर वेव के बारे में। मैटर वेव को समझेंगे, मैटर वेव होती क्या है, वेवलेंथ क्या होती है, ठीक है, जो भी मैटर वेव से रिलेटेड हमारा डिस्कशन है वो पूरा डिस्कशन हम यहाँ पर करने वाले हैं। थर्ड फिर हम बातचीत करेंगे एटम के बारे में। जैसे हम केमिस्ट्री में एटॉमिक स्ट्रक्चर समझ रहे होते हैं, सिमिलर है, इवन एटॉमिक स्ट्रक्चर से तो काफ़ी कम पोर्शन हम एटम का कवर कर रहे होते हैं, तो फिर हम एटम के बारे में समझेंगे, एटॉमिक पार्टिकल्स के बारे में समझेंगे। इसके बाद बच्चों फिर हम डिफाइन करेंगे न्यूक्लियाई। That means atom पढ़ने के बाद हम न्यूक्लियस के बारे में पढ़ेंगे, न्यूक्लियस को थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे और न्यूक्लियाई को समझने के बाद फिर हम बातचीत करेंगे रेडियो एक्टिविटी की। अगला जो हमारा सेगमेंट आएगा जो कि रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई, जो कि हाईली अनस्टेबल एटम है, उनके स्प्लिट के बारे में बातचीत करेंगे। तो टोटल फाइव मेजर सेगमेंट हैं जिनको हम कवर करते हैं। That first is photo electric effect, second is matter wave, third is atom, fourth is nuclei and fifth is radioactivity, right. अगर बच्चों मैं यहाँ पर बातचीत करूँ तो देखो ये जो रेडियो एक्टिविटी और न्यूक्लियाई है, इनसे फिर हम एक नया चैप्टर और डिफाइन करते हैं, that is semiconductor, जो कि जहाँ सर आपको अपलोड कर रहे हैं लेक्चर। सेमीकंडक्टर हमारा एक सेपरेट सेगमेंट है, काफ़ी बड़ा चैप्टर है, इंपॉर्टेंट है। इसमें से अलग से हमारे दो क्वेश्चन आ जाते हैं, छः क्वेश्चन सात क्वेश्चन तो इन पांच पोर्शन से आते हैं, दो क्वेश्चन हमारे सेमीकंडक्टर से आ जाते हैं। तो हम इन पांच पोर्शंस को समझेंगे। इसमें बेटा इसको तो हम बोल देंगे Modern Physics वन और इसको हम बोल देंगे पूरे को Modern Physics टू। क्लियर? एक एक पोर्शन को हम समझने वाले हैं। ये पूरा हमारा Modern Physics का डिस्कशन है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बच्चों हमारा Modern Physics डिस्कशन, राइट। इनको खास लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि एक एक चैप्टर में डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा ही। देखो बच्चों, Modern Physics में मैंने बोला कि सबसे पहले हम बातचीत करेंगे फोटॉन्स के बारे में। फोटोन की हेल्प से हम डिफाइन करते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो ये फोटोन मॉडल है क्या है? तो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया जब लाइट के बारे में स्टडी स्टार्ट हुई तो न्यूटन ने सबसे पहले बोला लाइट का रे मॉडल है। फिर हाइजेंस ने बोला नहीं लाइट का तो वेव मॉडल है, जो कि मैक्सवेल ने प्रूव भी कर दिया। उसके बाद आइंस्टाइन ने बोला लाइट का अपना ड्यूल नेचर होता है, लाइट कैरी ड्यूल नेचर। अगर इस ड्यूल नेचर की बातचीत की जाए तो लाइट का अपना फर्स्ट तो वेव नेचर होगा, सेकंड होगा उसका quantum nature, that means particle nature, right. एक तो वेव नेचर होगा जो हमारा कवर होगा ऑप्टिक्स में, ये जो क्वांटम नेचर है, इस क्वांटम नेचर को हम एक्सप्लेन करते हैं with the help of photon. ठीक है, क्यों क्वांटम मॉडल एक्सप्लेन किया गया, क्वांटम मॉडल से कौन-कौन से इफेक्ट एक्सप्लेन होते हैं, वो पूरा डिटेल में हम डिस्कशन भी करने वाले हैं। ठीक है, तो हमारा जो पहला टॉपिक है डेट is photon. देखो बच्चों, हमने जैसे पढ़ रखा है, कोई भी मेरे पास अगर एनर्जी सोर्स है, लेट से ये कोई भी मेरे पास एनर्जी सोर्स है, तो ये एनर्जी सोर्स एमिट करेगा रेडिएशन, that mean इससे कंटिन्यूअसली एनर्जी एमिट हो रही होगी। ठीक है, आइंस्टाइन ने बोला था कि ये जो रेडिएशन निकल रहे होते हैं सोर्स से, कोई भी एनर्जी जो निकल रही है वो स्मॉल स्मॉल पैकेट्स की फॉर्म में निकलती है। एक स्मॉल स्मॉल पैकेट्स की फॉर्म में energy from one place to another place transfer होती है, और ये जो स्मॉल पैकेट्स हैं एनर्जी के, these are called photon. तो पहली बात क्या आती है, energy emitted by a source in form of radiation is energy emitted by a source in form of radiation, या मैं ऐसे बोल दूं energy emitted by a source of radiation, source of radiation या in form of radiation is incident on any surface in form of small small packet of energy, and these packets are called photons. क्या बोला कि कोई भी सोर्स से अगर जो एनर्जी इमिट हो रही है वो स्मॉल स्मॉल पैकेट के फॉर्मेट में इमिट होती है, और ये जो स्मॉल स्मॉल पैकेट है एनर्जी के, these small packets are called photons. Clear? तो फोटोन के बारे में तो एकदम सिंपल सी थ्योरी है, इस बात को हम चार्ज थ्योरी से भी आसानी से समझ सकते हैं। जैसे हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा है कि कोई भी बॉडी से चार्ज ट्रांसफर होगा या कोई भी बॉडी इलेक्ट्रॉन चार्ज को एब्जॉर्ब करेगी, उसका फॉर्मेट होता है इलेक्ट्रॉन। अगर बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं तो चार्ज आएगा, अगर इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहे हैं तो चार्ज आएगा। और बॉडी पर कितना चार्ज आया है वो डिसाइड होता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से। हमने पढ़ा था बेटा quantization principle, Q that is equal to होता है एन ई। जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर होते हैं उस रेस्पेक्ट में हम बॉडी पर चार्ज काउंट करते हैं। डेट मीन चार्ज हमेशा इलेक्ट्रॉन के अमाउंट में ही ट्रांसफर होगा। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आधा इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो या one by third electron transfer हो, one by fourth electron transfer हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। हमेशा एक कंप्लीट इलेक्ट्रॉन ही ट्रांसफर होगा। डेट मीन्स अगर मैं चार्ज के स्मॉल पैकेट की बातचीत करूं तो चार्ज का स्मॉल पैकेट क्या हो गया अपना, इलेक्ट्रॉन।
आ रही ना बात समझ में? चार्ज स्मॉल पैकेट इलेक्ट्रॉन के फॉर्मेट में ट्रांसफर हो रहा है। सेम वे में आइंस्टाइन ने बोला कि जो एनर्जी ट्रांसफर होती है वो भी स्मॉल स्मॉल पैकेट के फॉर्मेट में ट्रांसफर होती है। ऐसा नहीं है कि जीरो वोल्ट भी जा रही है, जीरो पॉइंट वन भी जा रही है, जीरो पॉइंट टू भी जा रही है। एक fix amount of energy transfer हो रही है, एक फिक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी इससे रिलीज होती है। और ये जो स्मॉल पैकेट होते हैं एनर्जी के, उनको हम फोटॉन्स बोलते हैं। क्लियर ये चीज? और ये जो फोटॉन है इनकी एनर्जी, अब यहाँ पर बात आती है कि इनकी एनर्जी क्या होगी। तो आइंस्टाइन ने बोला energy of a photon depends on the frequency, depends on the frequency. जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी इंसिडेंट रेडिएशन की, उतनी ज्यादा एनर्जी का फोटोन रिलीज होगा। That mean यहाँ पर इन्होंने कंक्लूड किया energy that is directly proportional to frequency. जितनी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होगी उतनी ज़्यादा एनर्जी का फोटोन रिलीज होगा। ओवरऑल अगर मैं बेटा यहाँ पर प्रोपोर्शनल साइन हटा दूं तो यहाँ पर कांस्टेंट आ जाता है H. Here H is called Planck's constant, H is called Planck's constant and value of H is 6.6 into ten to the power minus thirty four joule per second, joule second. तो ओवरऑल फॉर्मेट क्या बना? एनर्जी स्मॉल स्मॉल पैकेट की फॉर्म में ट्रांसफर हो रही है, उनको फोटोन बोल रहे हैं, जिनकी एनर्जी होती है हमारी एच न्यू। अगर कोई भी सोर्स अलग-अलग फ्रिक्वेंसी के रेडिएशन निकाल रहा है तो अलग-अलग एनर्जी के फोटोन इमिट करेगा। अगर कोई भी सोर्स एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी के रेडिएशन इमिट कर रहा है, that mean एक पर्टिकुलर एनर्जी के ही फोटोन उससे ट्रांसफर हो रहे होंगे। तो एनर्जी का जो ट्रांसफर है वो फोटोन के फॉर्मेट में हो रहा है, और कितनी एनर्जी ट्रांसफर होती है एक फोटोन में, that is equal to होता है एच न्यू। ये वाले पॉइंट नोट डाउन करो, एक एक पॉइंट को बस सुनते हुए जाना, लिखते हुए जाना, बाद में एक बार रीड कर लेना, आपका पूरा Modern Physics कवर हो जाएगा, राइट। चलिए देखो बच्चों, हमने डिफाइन किया energy of photon that is equal to होगा अपना एच न्यू। एच क्या है यहाँ पर? Planck's constant. अगर मैं यहाँ पर न्यू के बारे में बातचीत करूं फ्रिक्वेंसी, तो वैल्यू ऑफ फ्रिक्वेंसी होती है c by lambda. Here c is a speed of light, c is a speed of light and lambda is a wavelength of radiation. जो भी रेडिएशन सोर्स से एमिट हो रहे हैं उनकी वेवलेंथ है lambda. Light radiation speed of light से ट्रेवल करते हैं, इसलिए फोटोन भी हमारे सी से ही ट्रेवल करते हैं। तो अगर मैं इनको वेवलेंथ की टर्म्स में लिखूं, so energy of photon that is equal to हो जाएगा एच सी बाई लैम्डा।
राइट। तो पहला पॉइंट, कितनी एनर्जी ट्रांसफर होगी in terms of frequency, that is equal to होगा H nu, in terms of wavelength that is equal to होगा H C by lambda, correct. ये तो हो गया बेटा पहला पॉइंट। अब बातचीत करते हैं फोटोन को थोड़ा और डिटेल में समझने का ट्राई करते हैं। देखो अगला हमारा सेकंड पॉइंट आता है Properties ऑफ फोटोन। पहले तो हमने समझा फोटोन होता क्या है, फोटोन की एनर्जी क्या होती है। अब बातचीत कर रहे हैं बेटा इनकी Properties क्या क्या होगी। First property, photon travel with speed of light in vacuum. First point क्या आता है कि जो भी फोटॉन्स हैं वो वैक्यूम में स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करते हैं and speed of light c that is equal to होता है three into ten to the power eight metre per second. Speed of light कितना होता है? Three into ten to the power eight metre per second, right. पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट की बातचीत की जाए, in any medium speed of light और speed of photon becomes v equal to c upon mu. अगर कोई भी मटेरियल मीडियम में इनको ट्रांसफ़र किया जा रहा है तो इनकी स्पीड चेंज हो जाती है और इनकी स्पीड हो जाती है c upon mu. Here mu is called refractive index of medium, refractive index of medium. जैसा हमने पढ़ रखा है बच्चों कि for a water mu that is equal to कितना होता है अपना फोर बाई थ्री। या मैं बातचीत करूं for glass mu refractive index that is equal to क्या होता है हमारा थ्री बाई टू। तो अगर पहली प्रॉपर्टी की बातचीत की जाए तो ये वैक्यूम में तो सी से ही ट्रेवल करते हैं, लेकिन कोई भी मीडियम में अगर बातचीत करें तो इनकी जो वेलोसिटी है वो हो जाती है अपनी सी अपॉन म्यू, करेक्ट। अगर मैं यहाँ पर म्यू को थोड़ा सा और डिटेल में एक्सप्लेन करूँ तो मैंने आपको बताया था बच्चों C that is equal to होता है one upon root mu naught epsilon naught. कोई भी मीडियम में अगर ये चले जाते हैं तो म्यू नॉट की जगह आ जाता है म्यू, एप्सिलॉन not की जगह आ जाता है एप्सिलॉन, ठीक है। यहाँ पर ये तो मैग्नेटिक परमेबिलिटी है वैक्यूम की, ये इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी है वैक्यूम की। अगर मीडियम में जाएँगे तो मैग्नेटिक परमेबिलिटी ऑफ मीडियम, यहाँ जाएगा magnetic permeability of electrical permittivity of medium. आ रही बात समझ में? मैं बस इसका डेरिवेशन भी आपको बता रहा हूँ ताकि एक एक पॉइंट हमें क्लियर रहे। अगर मैं बेटा यहाँ पर लिखता हूँ वेलोसिटी, तो म्यू को मैं बोल सकता हूँ म्यू होगा म्यू नॉट म्यू आर और एप्सिलॉन not होगा epsilon naught epsilon R, correct. Mu की वैल्यू को पुट कर दिया, एप्सिलॉन की वैल्यू को पुट कर दिया।
One upon root mu naught epsilon naught किसके इक्वल है? सी के। तो one upon root mu naught epsilon naught तो सी हो जाएगा, ये क्या रह जाएगा नीचे? अंडर रूट के म्यू आर एप्सिलॉन आर। और ये जो म्यू आर एप्सिलॉन आर है इसी को हम बोलते हैं बेटा refractive index. That means refractive index की वैल्यू क्या होती है? Under root of mu R epsilon R. इस बात को भी आप समझ सकते हो, अगर कोई भी डिटेल में आपसे पूछ ले रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता क्या है, तो refractive index is a electric magnetic property of the medium, ठीक है, because ये इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी से ही डिफाइन हो रहा है। तो फोटोन है क्या है? एनर्जी के एनर्जी पार्टिकल्स हैं। कितनी एनर्जी कैरी करेंगे? एच न्यू और H C by lambda, correct. Property में बातचीत करें तो वैक्यूम में तो स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करते हैं, बट कोई भी मीडियम में अगर सर बातचीत की जाए तो मीडियम में इनकी स्पीड हो जाती है v equal to C by mu. यहाँ पर म्यू क्या होता है, मैंने म्यू को भी एक्सप्लेन किया, that is a refractive index of medium, जो कि वाटर के लिए होता है फोर बाई थ्री और ग्लास के लिए होता है थ्री बाई टू। अगर मैं इसकी वैल्यू को प्रूव करके निकालूं तो इसकी म्यू की वैल्यू आती है रूट के म्यू आर एप्सिलॉन आर, जो सीधा सीधा बताता है इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक इफेक्ट है। रेडिएशन भी हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, इसलिए ये अफेक्ट होते हैं मीडियम के कारण, इनकी वेलोसिटी चेंज हो जाती है, करेक्ट। पॉइंट आ रहे हैं समझ में? फोटोन क्या है, फोटोन की Properties क्या है। चलिए अगली प्रॉपर्टी की बातचीत करते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी इनकी क्या बनने वाली है। देखो बच्चों, अगर मैं थर्ड प्रॉपर्टी की बातचीत करूं तो थर्ड प्रॉपर्टी होती है frequency of photon does not change in any medium but wavelength of photon changes. देखो अगली प्रॉपर्टी आती है, जैसे मैंने बोला वैक्यूम में तो ये सी से ट्रेवल कर रहे हैं, किसी मीडियम में ये एंटर करे तो इनकी जो वेलोसिटी है वो चेंज हो जाएगी, वेलोसिटी हो जाती है अपनी C upon mu. Same way में यहाँ पर बोला जाता है बच्चों कि इनकी जो फ्रिक्वेंसी है वो चेंज नहीं होती मीडियम में, लेकिन इनकी वेवलेंथ चेंज हो जाती है। इस बात को भी हम प्रूव कर सकते हैं। मैंने बोला है कि in any medium frequency same as in the vacuum, right, but wavelength in any medium that will become wavelength in vacuum divided by refractive index. इनकी वेवलेंथ क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, लेकिन फ्रीक्वेंसी जो है वो सेम रहेगी। And velocity in any medium that will become c upon mu.
करेक्ट। तो आप यहाँ से प्रूव भी कर सकते हो, जैसे आपने पढ़ रखा है frequency that is equal to velocity upon wavelength. In vacuum अगर मैं लिखता हूँ बेटा फ्रिक्वेंसी इन वैक्यूम, ये तो कितना आएगा सी अपॉन लैम्डा। अगर मैं लिखूंगा फ्रिक्वेंसी इन मीडियम तो ये होगा velocity in medium upon wavelength in medium. Velocity तो मीडियम में कितनी है सी अपॉन म्यू, और वेवलेंथ कितना है लैम्डा अपॉन म्यू। तो यहाँ से भी क्या आ गया सी बाई लैम्डा, जो सीधा सीधा प्रूव कर रहा है कि जो वैक्यूम में फ्रिक्वेंसी होती है वही फ्रिक्वेंसी इनकी मीडियम में रहती है। मतलब एनर्जी में कोई भी चेंज नहीं होता, टोटल एनर्जी इनकी सेम बनी रहती है, टोटल एनर्जी तो एच न्यू ही रहती है। अरे बात समझ में कि जो एनर्जी है टोटल उसमें कोई भी चेंज नहीं रहेगा, टोटल एनर्जी तो सेम बनी रहेगी, ओनली चेंजेस किस में होंगे कि इनकी जो वेवलेंथ है वो चेंज होगी, वेलोसिटी है वो चेंज होगी, बट फ्रिक्वेंसी हमारी सेम रहेगी, एनर्जी हमारी सेम रहेगी। This is the third property. एक एक प्रॉपर्टी को डिटेल में बताने का कारण ये है कि आपको कोई भी प्रॉपर्टी याद करनी है, अगर उसके साथ एक लॉजिकल रीजनिंग भी जुड़ जाए तो हमें लंबे टाइम तक वो बातें याद रह जाती हैं। इसलिए यहाँ पर बेटा एक एक प्रॉपर्टी को हम डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। तो थर्ड प्रॉपर्टी को भी लिख लो आप, फ्रिक्वेंसी इसकी अनअफेक्टेड रहती है, फ्रिक्वेंसी में कोई भी टाइप का चेंज नहीं होता है। क्लियर? अगला देखो, अगर बच्चों मैं फोर्थ पॉइंट की बातचीत करूं, they are undeflected with external electric and magnetic field. External electric और मैग्नेटिक फील्ड का इन पर कोई भी अफेक्ट नहीं होता, ये without any deflection external electric और मैग्नेटिक फील्ड में ट्रेवल करते हैं। और उसका रीजन क्या होता है, एक्चुअल में they are neutral in nature, they are neutral in nature. अगर बच्चों ये न्यूट्रल है नेचर में तो अल्टीमेटली इन पर कोई भी चार्ज नहीं है, चार्ज नहीं है तो कोई भी बाहर के इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड का फर्क नहीं होगा। ठीक है, तो ये तो बेसिक बेसिक से हमारे पॉइंट्स होते हैं। अगली बातचीत करें, they travel in straight line. ये स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करते हैं, from one place to another place ये स्ट्रेट लाइन में जाते हैं। जैसे रेडिएशन वेव फॉर्म में जाएगी, एनर्जी का जो ट्रांसफर होगा that is in the form of straight line. ठीक है, इसको हम वेव ऑप्टिक्स में वेव फ्रंट मॉडल से भी समझते हैं। So they travel in straight line. Next point की बातचीत करें, at rest their mass is zero और they are massless.
नेक्स्ट पॉइंट आइंस्टाइन ने एक्सप्लेन किया था कि इनका रेस्ट पर कोई भी मास नहीं होता, क्योंकि रेस्ट पर तो ये एग्जिस्ट ही नहीं कर पाते। रीजन ये है क्योंकि एनर्जी तो एक प्लेस से दूसरी फॉर्म में ट्रांसफर हो रही होगी और कोई मटेरियल के पास आई तो वो उसे एब्जॉर्ब करके दूसरा इफेक्ट प्रोड्यूस कर लेगा। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि बेटा ये रेस्ट में रह पाए, इसलिए रेस्ट में ये क्या होते हैं, मासलेस होते हैं। But in case of moving, in case of moving their mass m that is equal to, आप लिखते हो m naught upon under root one minus v square upon c square. देखो अब समझ लेना, ये यहाँ पर थोड़ा सा है ना कॉन्सेप्ट है। अगर मैं मूविंग का केस लूँ तो आइंस्टाइन की इक्वेशन होती है m equal to m naught upon one minus v square upon c square. M naught तो क्या होता है, रेस्ट मास, इनका रेस्ट मास कितना है, जीरो, ठीक है। यहाँ पर वेलोसिटी कितनी होगी इनकी, सी, स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करेंगे तो c square upon c square one, one minus one zero, that mean zero upon zero से ये क्या बन गया, अनडिफाइंड फॉर्मेट। इस फॉर्मेट से तो इनका मास डिफाइंड नहीं होता, that is a undefined format. तो इन केस ऑफ मूविंग में अगर बातचीत करें तो आइंस्टाइन ने बोला इनकी जो एनर्जी है S C by lambda which is equal to होगा एम सी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से मैं बोल सकता हूँ mass of photon, mass of photon that is denoted by m which is equal to हो जाएगा एच अपॉन लैम्डा, सी से तो सी हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा अपॉन में सी। देखिए ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इस पर भी हमारा सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ सकता है। मासलेस होते हैं जब ये रेस्ट पर हो, ठीक है। अगर मैं आइंस्टाइन इक्वेशन से डिफाइन करूंगा तो इससे फिर इनका मास डिफाइन नहीं हो पाएगा, zero upon zero undefined format है, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला, आइंस्टाइन ने मास कैसे निकाला मूविंग फोटोन का, उन्होंने बोला फोटोन की एनर्जी होती है S C by lambda which is equivalent to होगा एम सी स्क्वायर। वो किसके इक्वल होगी अपनी, एम सी स्क्वायर के, क्योंकि एनर्जी और मास को इन्होंने रिलेट किया। ओवरऑल यहाँ पर बोल दिया मास ऑफ फोटोन होगा H upon lambda C, right. तो अब एक एक पॉइंट को समझ लो वापस से। फोटोन है क्या है, एनर्जी पार्टिकल्स हैं। क्या करते हैं बेटा, एनर्जी को ट्रांसफर करते हैं from the source of radiation, ठीक है, from one place to another place, कोई भी एनर्जी सोर्स से एनर्जी ट्रांसफर करते हैं। कितनी एनर्जी ट्रांसफर करते हैं, वो होती है एच न्यू। अगर एक ही सोर्स, एक ही फ्रिक्वेंसी का सोर्स है तो एक ही टाइप के फोटोन निकलेंगे। अलग-अलग फ्रिक्वेंसी रिलीज कर रहा है सोर्स तो अलग-अलग एनर्जी के फोटोन इमिट होंगे, ठीक है। बेसिक Properties क्या-क्या होंगी, एक-एक प्रॉपर्टी को हमने समझा। वैक्यूम में सी से ट्रेवल करते हैं, मीडियम में सी अपॉन म्यू से ट्रेवल करते हैं।
एक्सटर्नल मैग्नेटिक और इलेक्ट्रिक फील्ड से डिफ्लेक्ट नहीं होते क्योंकि नेचर में न्यूट्रल होते हैं, ठीक है। रेस्ट पर ये मासलेस होते हैं, मूविंग में इनका मास ऐसे निकालते हैं, स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करते हैं, फ्रिक्वेंसी में कोई भी चेंज नहीं होता है। This is the discussion of photon, क्योंकि जब मैं फोटोन की बातचीत करूंगा Modern Physics में, उससे पहले हमें फोटोन के बारे में पता होना चाहिए, फोटोन थ्योरी है क्या है, फोटोन हमारे होते क्या हैं। क्लियर? चलिए, तो ये तो हो गया बच्चों हमारा पहला टॉपिक फोटोन के बारे में। अब देखिए यहाँ पर डिफाइन होता है, एक कॉन्सेप्ट डिफाइन होता है, that is called number of photons. एक बेसिक सी कैलकुलेशन है, जैसे मान लो आपको ये कोई भी एक एनर्जी सोर्स दिया हुआ है, this is the energy source, ये एनर्जी रिलीज कर रहा है, आपको बोला है power of source that is equal to है पी, ठीक है, पावर कितनी है P, and it is releasing N photons per second. कितने फोटोन निकाल रहा है ये पर सेकेंड? एन फोटोन निकाल रहा है, पावर ऑफ सोर्स है पी। Let's say मुझे आर डिस्टेंस पर ट्रैक करना है, आर डिस्टेंस पर कितनी एनर्जी आ रही होगी, ठीक है, आर डिस्टेंस पर कितनी एनर्जी इमिट हो रही होगी। तो देखिए बच्चों, मैंने आपको एक टर्म सिखाई थी इंटेंसिटी इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी मैंने आपको बताया था, intensity which is equal to होता है power incident per unit area, that is a power incident per unit area. और अगर पावर की बातचीत करें तो पावर होता है बेटा rate of work done, that means energy transfer per unit time. Power क्या होगा? Energy transfer per unit time. अगर मैं यहाँ से लिखता हूँ intensity of radiation that is equal to कितनी एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, तो देखिए बेटा एक फोटोन की एनर्जी कितनी होती है अपनी एच न्यू। ये सोर्स एक सेकेंड में एन फोटोन रिलीज कर रहा है, that means एक सेकेंड में इसने कितनी एनर्जी रिलीज की, that is equal to हो जाएगा एन एच न्यू। एक फोटोन की एनर्जी है एच न्यू, ये एक सेकेंड में एन फोटोन अगर रिलीज कर रहा है तो टोटल कितनी एनर्जी रिलीज करेगा N H nu upon area. Area तो कितना हो गया, अगर ये स्फीयर फॉर्मेट में जा रहा है तो फोर पाई आर स्क्वायर, अगर ये पॉइंट सोर्स है। अगर ये लाइन सोर्स होता तो सिलेंड्रिकल फॉर्मेट में जाता, तो एरिया हो जाता अपना टू पाई आर एल, ठीक है। तो सीधी सी बात है, अगर मैं यहाँ पर बातचीत करूँ intensity of radiation, this is the intensity of radiation which is equal to होगा power incident per unit area, और पावर होगा energy emitted per unit time. यहाँ से हम बोल सकते हैं बेटा इंटेंसिटी इतना होगा।
ठीक है, एक एक पॉइंट आपको समझ लेना है कि अगर कोई भी सोर्स फोटोन इमिट कर रहा है तो कितने फोटॉन्स वो इमिट करेगा। पहली बात, कोई भी सोर्स अगर फोटोन इमिट कर रहा है तो कितने फोटॉन्स वो इमिट करेगा। ठीक है, अगर आपको बोला है एन फोटोन टी टाइम में इमिट कर रहा है या एक सेकंड में इमिट कर रहा है, तो एक सेकंड में टोटल कितनी एनर्जी निकलेगी, एन एच न्यू। अगर आर डिस्टेंस पे आप देख रहे हो तो एरिया क्या होगा, फोर पाई आर स्क्वायर. इतनी इंटेंसिटी हमें मिलने वाली है। यहाँ पर हमारा पहला न्यूमेरिकल बनता है। That means मैं बोल सकता हूँ intensity that is proportional to number of photon. जितने ज़्यादा नंबर ऑफ फोटोन ये इमिट करेगा उतनी ज़्यादा इंटेंसिटी रेडिएशन की होगी। ठीक है, जितने ज़्यादा फोटॉन ये एमिट करने वाला उतनी ज़्यादा इंटेंसिटी होगी। This is the entire discussion is called photon theory. अभी तक बस हमने फोटोन थ्योरी को समझा, फोटोन होता क्या है, कैसे फोटोन के इफेक्ट को समझा जाए। क्लियर? तो ये तो हो गया बेटा Modern Physics में पहली टर्म जिसको मैं बार-बार यूज में लेने वाला हूँ। बार-बार मैं बोलूँगा फोटोन इंसिडेंट करा रहा हूँ, सूटेबल फ्रिक्वेंसी के फोटोन इंसिडेंट करा रहा हूँ, तो हमें पता रहना चाहिए हाँ जी फोटोन का मतलब ये है। करेक्ट? चलिए अगला देखो बच्चों, एक और छोटा सा कॉन्सेप्ट है, हालांकि ये केमिस्ट्री का आपका कॉन्सेप्ट है, that is called electric discharge. ये छोटी-छोटी सी नॉलेज है जो हमारे पास होनी चाहिए। ठीक है, हालांकि आपने केमिस्ट्री में पढ़ी होगी लेकिन फिर भी समझ लो, अगर किसी ने नहीं पढ़ी है तो उनका एक तरह, एक तरह से रिवीजन भी हो जाएगा। ठीक है, देखो बच्चों इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज का मतलब क्या है। जैसे हमने पढ़ा है एक concept that is called electric current. Electric current का मतलब क्या है, फ्लो ऑफ चार्ज और फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, अगर कोई भी मेटल कंडक्टर है उसमें इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं, फ्रीली मूव कर रहे हैं, तो अल्टीमेटली उनके कारण एक करंट कॉन्स्टिट्यूट होगा, that is called electric current. Clear? Same way में अगर लिक्विड में बातचीत करूं, जैसे मैं वाटर में बातचीत करूं, वाटर में अगर मैं वायर को टच कर देता हूं तो वहां पर भी करंट की सप्लाई स्टार्ट हो जाती है, तो लिक्विड में भी करंट फ्लो होता है। इसी वे में बेटा अगर मैं गैसेज में बातचीत करूं या एयर में बातचीत करूं, ठीक है, बोल देता हूं बेटा यहाँ पर एयर है, ठीक है, क्या एयर में इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई हो पाएगा? तो देखिए एयर में जो इलेक्ट्रिक करंट पास होता है that is called electric discharge. ठीक है, टर्म का मतलब समझ लो, इलेक्ट्रिक करंट का तो सीधा सा मतलब है flow of charge, flow of electron. Conductor में अच्छे से समझ में आता है इलेक्ट्रॉन के कारण फ्लो होता है, लिक्विड में इलेक्ट्रोलाइट में समझ में आता है आयंस के कारण फ्लो होता है क्योंकि आयंस पर भी चार्ज होता है। लेकिन अगर मैं गैसेज या एयर में बातचीत करूं, passage of electric current अगर मैं गैसेज में बातचीत करूं, passage of electric current in air और gases is called electric discharge. तो गैसेज में जो भी करंट फ्लो होता है उसको हम इलेक्ट्रिक करंट भी बोल सकते हैं, इलेक्ट्रिक करंट इन गैसेज, या हम सीधा-सीधा इसको इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज भी बोल सकते हैं। तो इस टर्म का मतलब होता है इलेक्ट्रिक करंट इन गैसेज, पहली बात electric current in gases, right. अब देखिए ये पॉसिबल होता कैसे है, ठीक है। When very high voltage, for example 20,000 volt, अगर मैं very high voltage is applied, then is applied at normal pressure ना, प्रेशर को मैं नॉर्मल ही रखता हूँ, is applied at normal pressure, then current will flow through gases. कहने का मतलब क्या है, गैसेज में जो करंट फ्लो होगा उसको बोलेंगे हम इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज। और ये कब पॉसिबल होगा, जब वेरी हाई वोल्टेज अप्लाई किया जाए, लाइक 20,000 वोल्टेज अगर मैं गैसेज पर एयर में अप्लाई करूं तो उनमें करंट फ्लो होना पॉसिबल है, और वो जो करंट फ्लो हो रहा होगा उसको हम इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज बोलेंगे। क्लियर? ये एक बेसिक सा पॉइंट है। ऐसे यहाँ पर बेटा एक और टर्म मैं यूज में लेता हूँ, that is called discharge tube. Discharge tube क्या है? ये एक सेटअप है जिसमें हम गैसेज में करंट को फ्लो करा रहे हैं। ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना कि इस रूम में हमने गैसेज में करंट फ्लो करा दिया, इतना हाई वोल्टेज तो अप्लाई करना पॉसिबल नहीं है, इसका एक प्रॉपर सेटअप बनाना पड़ेगा। तो जो प्रॉपर सेटअप है, जो एक ग्लास ट्यूब जिसमें मैं ये पूरा हाई वोल्टेज लगा रहा हूँ, उसके अंदर की गैसेज में करंट फ्लो हो रहा है, that is called discharge tube. तो मैं बोल सकता हूँ it is a glass tube with all arrangement arrangements to flow current in gases. ठीक है, तो डिस्चार्ज ट्यूब तो सीधा सा है कि यार एक ऐसी ट्यूब है जिसमें हमने हाई वोल्टेज का सेटअप लगाया हुआ है, प्रेशर को कम किया हुआ है ताकि गैसेज में करंट फ्लो हो जाए। ठीक है, तो ये भी हमारी बेसिक टर्म हो गई, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज क्या है, डिस्चार्ज ट्यूब क्या है। देखो बच्चों, यहाँ से हम डिफाइन करते हैं एक concept that is called cathode rays.
यहाँ से हम क्या डिफाइन करते हैं? कैथोड रेज को डिफाइन करते हैं। कैथोड रेज होती क्या है? एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपने बहुत अच्छे से पढ़ रखा होगा, कैथोड रेज के बारे में भी सुना होगा, एनोड रेज के बारे में भी सुना होगा। तो कैथोड रेज क्या होती हैं? These are high speed moving electron beam. सीधा सा है, हाई स्पीड मूविंग जो इलेक्ट्रॉन बीम है उनको बोलते हैं cathode rays and travels from cathode terminal to anode terminal. Cathode rays सीधा सीधा point, these are the high speed electron beam. ठीक है, रटने वाली बातें हैं, बस समझना है एक एक point. High speed electron beam है, कहाँ से कहाँ ट्रेवल करती हैं ये बेटा? Cathode terminal to anode terminal पे ट्रेवल करती है। ठीक है, अगर मैं Properties की बातचीत करूं, they travel in straight line, straight line में ये ट्रेवल करती हैं। They deflected by electric field, electric field से ये डिफ्लेक्ट हो जाती हैं। They deflected by magnetic field, magnetic field से भी ये डिफ्लेक्ट होती हैं। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड से भी डिफ्लेक्ट होती है, मैग्नेटिक फील्ड से भी डिफ्लेक्ट होती है। डिफ्लेक्ट होने का रीजन क्या है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन बीम है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है तो चार्ज है, और चार्ज है तो वो तो इलेक्ट्रिक फील्ड से भी डिस्टर्ब होगा और मैग्नेटिक फील्ड से भी डिस्टर्ब होगा। So they are deflected by electric field, they also deflected by the magnetic field, right? अगर बेटा मैं अगली प्रॉपर्टी की यहाँ पर बातचीत करूं, they possess high amount of kinetic energy, high amount of kinetic energy and exert mechanical pressure, and exert mechanical pressure. किसी भी मेटालिक सरफेस पर अगर इनको इंसिडेंट कराया जाए तो ये वहाँ पर मैकेनिकल प्रेशर भी अप्लाई करती हैं, क्योंकि ये high amount of kinetic energy carry करती हैं। हाई अमाउंट काइनेटिक एनर्जी क्यों कैरी करती हैं? क्योंकि ये हाई स्पीड मूविंग इलेक्ट्रॉन है, ये जितनी ज़्यादा स्पीड है उतनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी। Ultimately I can say they exert high amount of, they carry high amount of kinetic energy and they exert mechanical pressure, right? अगर मैं अगली बातचीत करूं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, when they are incident on high atomic number metallic surface then they produce X-rays. अगला पॉइंट क्या बोलता है, अगर इनको बेटा हाई एटॉमिक नंबर के मेटालिक सरफेस पर इंसिडेंट कराया जाए, कोई भी ऐसी मेटालिक सरफेस जिसका एटॉमिक नंबर काफ़ी ज़्यादा है, अगर उन पर इनको हम इंसिडेंट कराएँ तो ये एक्सरेज प्रोड्यूस करती हैं। Otherwise, otherwise they produce heat radiation. ठीक है, अगर मैं नॉर्मल किसी भी मेटल पर इंसिडेंट करा रहा हूँ जिसका हाई एटॉमिक नंबर नहीं है, जैसे आयरन वगैरह पर इंसिडेंट कराया, तो ये नॉर्मली हीट रेडिएशन अपना प्रोड्यूस करती है। ठीक है, और अगर हाई एटॉमिक नंबर के मेटल, मेटल पर इंसिडेंट कराओगे तो एक्सरेज ये प्रोड्यूस करती हैं। ठीक है, एल्यूमिनियम पे डालोगे तो हीट रेडिएशन ही प्रोड्यूस करेंगे। अगली अगर बातचीत की जाए, they can pass through thin aluminium और गोल्ड फॉइल विदाउट पंचरिंग देम। अगर इनको किन्हीं भी पतली एल्यूमिनियम या गोल्ड फॉइल पर इंसिडेंट कराएँ तो उनमें से ये सीधी सीधी पास हो जाती हैं विदाउट पंचरिंग इट, मतलब कि उनमें कोई होल वगैरह नहीं करती हैं, सीधा सीधा पास हो जाती हैं। इस बात को ऐसे समझ लो जैसे एक्सरेज है, ह्यूमन बॉडी पर इंसिडेंट कराते हैं तो ऐसा थोड़ी है कि हमारी बॉडी पे छेद हो जाते हैं जहाँ जहाँ से एक्सरे निकली है, विदाउट पंचरिंग इट सीधा सीधा अंदर से बाहर पास हो जाती हैं। सेम वे में एल्यूमिनियम गोल्ड फॉइल से भी ये आसानी से पास हो जाती है। Clear, these are the properties of cathode rays. दो कॉन्सेप्ट की अभी तक हमने बातचीत की है, फोटोन होते क्या हैं, फोटोन की Properties क्या है, फोटोन की एनर्जी क्या है। सेकंड हमने बातचीत की बच्चों कि कैथोड रेज होती क्या है, कैथोड रेज की Properties क्या है, कैसे प्रोड्यूस होती हैं डिस्चार्ज ट्यूब में, कब प्रोड्यूस होंगी जब हाई वोल्टेज अप्लाई किया जाए। आ रही बात समझ में? तो ये जो दो बेसिक पॉइंट हैं इनको हम पूरे Modern Physics में यूज में लेंगे। Modern Physics के अलग-अलग इफेक्ट को हम इसकी हेल्प से एक्सप्लेन भी करेंगे। तो सबसे पहले हम बातचीत करेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में, फिर बातचीत करेंगे मैटर वेव के बारे में। This is the basic discussion of Modern Physics जो हमें पता होना चाहिए। ये एक नॉलेजफुल डिस्कशन है कि बस आपको एक बार सुन लेना है, समझ लेना है, आपको याद भी साथ में हो जाएगा। क्लियर ये चीज़?
अगर आपको फोटोन और कैथोड रेज में फिर भी कोई क्वेरी रह जाती है, अगर आपको कुछ बातें समझ में नहीं आती हैं तो आप पूछ सकते हो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, otherwise you can comment on the videos also, ठीक है। Will try to solve your all queries within the same day, within a 24 hours, right. बस हमारा एक ही टारगेट होना चाहिए कि हमें डॉक्टर बन के मानना है और उसके लिए एक एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना है, उसमें अच्छे से आप लगे रहो। क्लियर ये चीज़? चलिए तो बच्चों इसे नोट डाउन करो, एक बार रीड करो, फिर हम Modern Physics को डिस्कस करेंगे और वो हम डिस्कस करेंगे अगले लेक्चर में। So thank you for watching this video.